ओ जै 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 भोले वंदारी तेरी महिमा अगम अपारी शिव शंकरे बोले बाले ओ नमशिवाई बोलो ओ नमशिवाई ओ अचल अजर अमर अविनाशी कैलाशी काशी केवासी ओ ले बाघंबरी धारी ओ नमशिवाई बोलो ओ नमशिवाई ओ परम अलाकिक देव्य है द्रेश्टी तुम में समाई सारी सिष्टी सदा समाधी में रहती ओ नमशिवाई बोलो ओ नमशिवाई ओ तुम्रे अधभुत केल निराले घोर हलाहल पीने वाले मीले गंठे है तेरो नाम ओ नमशिवाई बोलो ओ नमशिवाई ओ मस्तक चंग्र करे उजिया आला गल पहने सरपों की माला दंगा धरे तेरो नाम ओ नमशिवाई बोलो ओ नमशिवाई ओ जाने कितने नाम तिहारे सोच सोच कर हम तो हारे नमशिवाई बोलो ओ नमशिवाई ओ भूतनात तुही तुही सरवेश्वर अंबिकानात तुही योगेश्वर दीनो लोति कि हो स्वामी ओ नमशिवाई बोलो ओ नमशिवाई ओ भीमा शंकर कही रामेश्वर पशुपतिनात कही नागेश्वर नारा जो तिरे लिंग माहाई ओ नमशिवाई बोलो ओ नमशिवाई ओ भीम महेश्व मृत्युन जै तुही शूल पाणी उमेश्व है तुही ओ मपती महेश्व तुम्ही हो ओ नमशिवाई बोलो ओ नमशिवाई ओ देवों के सरताज तुम्ही हो आशुतोश नटराज तुम्ही हो ओ देवों के सरताज तुम्ही हो ओ नमशिवाई बोलो ओ नमशिवाई ओ गुष मेश्वर कहीं ओ मा के पती तुम्ही हो नागेंद्र कैलाश पती तुम्ही कातिक गड़ेश के पिता तुम्ही हो ओ नमशिवाई बोलो ओ नमशिवाई ओ योगिनात तुम्ह रोद्रनात जी अर्द नारेश्वर अमरनात जी नाजे पनते के तुम्हें दाता ओ नमशिवाई बोलो ओ नमशिवाई ओ आदिदेव मुंज माला धारी शिवशंकर भोले त्रिपुरारी तले में सर्वों की माला ओ नमशिवाई बोलो ओ नमशिवाई ओ शंभुनात जी शिबजिनात जी केतारनात जी बैजनात जी नीली कंथे है तीरो नाम ओ नमशिवाई बोलो ओ नमशिवाई ओ त्रिकाल दर्शि तुम प्रलयंकारी महायोगी त्रिनेत्र के धारी तने पर सदा बगुतीर माते ओ नमशिवाई बोलो ओ नमशिवाई ओ तिर लोकी के नात तुम्ही हो भोले बेश्व के नात तुम्ही हो ओ नमशिवाई बोलो ओ नमशिवाई ओ जै भोले जै जै शिवशंकर संग में देहते भूत भयंकर नंदी की करते है सवाणी ओ नमशिवाई बोलो ओ नमशिवाई ओ जटा जूट से बहति गंगा नाचे भोले पिकर भंगा मस्त मलंगे भोली ना ओ नमशिवाई बोलो ओ नमशिवाई ओ कोई कहे बोले बंडारी तेरी महिमा जग से नारी दया के सागरे गोली ना ओ नमशिवाई बोलो ओ नमशिवाई ओ बड़े ही दयालू दयाबान हो ओ भोले देवू मेरे महान हो राम नाम की करीते पूझा ओ नमशिवाई बोलो ओ नमशिवाई ओ बोले मुझे पे किरपा कर दो हात शिश पर मेरे धर दो चरेडो मेरे तेरी प्रणा ओ नमशिवाई बोलो ओ नमशिवाई ओम नाम के हो मतवाले ओम पीते हो नित भांग के प्याले केलश परवत तेरा धां ओम नमा शिवाई बोलो ओम नमा शिवाई ओ तुमको पूजे जती सती जी संग में गोरा पारबती जी देलाशी काशी की वासी ओम नमा शिवाई बोलो ओम नमा शिवाई ओ दानव देव सब तुमको मनाते चरणों में तेरे शीष नवाते नाचे नाचे करे गुड़े गार ओम नमा शिवाई बोलो ओम नमा शिवाई ओ भीम सेन है शरणत हारी ओ पत रखना भोले भंगारी दखतों की पालने आली ओ नमा शिवाई बोलो ओ नमा शिवाई ओ हंस राज तुम्हे भूल न पाए जनम जनम तेरे गुण गाए चरिणों में सदाशी शिवाई ओम नमा शिवाई बोलो ओम नमा शिवाई हम भोले नाथ की तुमको भगतों कथा सुनाते हैं आवन कथा सुनाते हैं दैत्यों का संहार करने को जब ये आते हैं हम कथा सुनाते हैं हम भोले नाथ की तुमको भगतों कथा सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं दैत्यों का संहार करने को जब ये आते हैं हम कथा सुनाते हैं जब तो दित ये हो जाए, कोई कैसे भला मच पाए शिव शंकर को ऐसे तो भगतों भोली नाथि का जाए, थोड़ी सी तप से ही प्रसंद ये क्योंकी हो जाए सची मन से करता है जो भी शिव शंकर की भगती भोली नाथि नहीं देती है मन चाहि फिर शक्ती देवों की भी देव है भोली महादेव कहलाती स्रिष्टी की रक्षा को ये विश भी तो है पी जाती इन तो अपना रूप धरी जब भोली नाथि विकरा शती शाले देत्यों का भी बन जाते है का ऐसी ही एक कथा अनोखी तुम्हे सुनाते है आवन कथा सुनाते है देत्यों का संहार करने को जब ये आते हैं हम कथा सुनाते हैं जब गोधित ये हो जाएं कोई कैसे भला बच पाएं कोई कैसे भला बच पाएं भोली नाथ निमात सती से जब है व्याहर चाया बहुत दिनों तक उनका साथन खिंत रह पाया एक यग में राजा दक्षनी किया शिव का अपमा मात सतीनी हवन गुंड में गुद के जागे प्राण सती विरह में भोली नाथ वे जागी हो जाते हैं आकर के कैलाश पे अपना ध्यान लगाते हैं सोची रहे हैं भोली नाथ कभी व्याह नहीं करना बनकर की रहु जोगी हरी का नाम है सिमिरना हरी भजन में वो बस अपना ध्यान लगाते हैं आवन कथा सुनाते हैं दैत्यों का संभार करने को जब ये आते हैं हम कथा सुनाते हैं जब दो दित ये हो जाएं कोई कैसे भला मच पाएं कोई कैसे भला मच पाएं ताद कसुर नामक दानों एक उसी समय हुआ था वेरागी है भोले नाध वो बेद जान दाता तार कसुर नी व्रम्हाची से पालिय ये वर्दा उसका वधबस कर पाएगी शिव की ही संता पारबती के रोप में सती का अगला जन्द हुआ शिव ही पती तुम्हादे होंगे नारद नेका परमाता को करनी पड़ी है बड़ी कथिंत पस्या भोले नाध के साथ में फिर तो उनका व्याह हुआ करतिक रूप में एक पुत शिव गोरा पाते हैं पावन कथा सुनाते हैं दैत्यों का संभार करने को जब ये आते हैं हम कथा सुनाते हैं जब दो दितिये हो जाएं कोई कैसे भला बच पाएं सब देवों ने कारतिक को फिर सेना पती बनाया तार कस योधे करने को जब देवों से आयां ये शिव की संधान कारतिक तार कसुर गया मारा तार कसुर वध को भूरी में खेले रचाया सारा तार कसुर का वध तो कारतिक के हाधों हो जाएं तीन पुत्र थे तार कसुर के उनके नाम बताएं बड़ा पूत्र है तार कसुर का तार का आक्ष कहा जाता मंजला पूत्र तो है कम नाक्ष की नाम से जाना जाता बेद्यून माली उनकी छोटे पूत्र कहाती है पावन कथा सुनाते हैं दैत्यों का संभार करने को जब ये आते हैं हम कथा सुनाते हैं जब दो दित ये हो जाएं कोई कैसे भला बच पाएं कोई कैसे भला बच पाएं पीनों पूत्र जब तार कसुर के बड़े हो जातें अपने पिता के वद का वद ला लेना है चाहतें ब्रम्हा जी के भगती में तीनों ही लग जाते हैं करके घोर तपस्या वो ब्रम्हा को मनाते हैं कई हजारों भरशों तक बड़ी कथिन तपस्या की में उनके तपसे प्रसन हो गए आखिर ब्रम्हा जी कोई तपस्या से जो प्रसन तो ब्रम्हा जी आए कहने लगे की मांग लो वर तुम जैसा भी चाहें पीनोन से बोली अमर हम होना चाहती हैं आवन कथा सुनाती हैं दैत्यों का संभार करने को जब ये आती हैं हम कथा सुनाती हैं जब दो दित ये हो जाएं कोई कैसे भला बच पाएं कहने लगे की ब्रम्हा जी कोई अमर नहीं हो सकता जन्मलिया है उसके लिए कभी संभा नहीं अमरता मृत्यों तो एक अटल सत्य है अवश ही आएगे कि तु जैसे चाहो ऐसे तुम्हारी हो जाएगी नहीं अमरता का वरतान मैं तुमको दे सकता आया है जो इस जग में उसे जाना है पड़ता और कोई वरतान मांग लो जैसा तुम चाहो बोले तीनों भाई हमारी पुरिया तीन बराओ कर दे वहां स्थापित जिनको जहां हम चाहते हैं आवन कथा सुनाते हैं दैत्यों का संभार करने को जब ये आते हैं हम कथा सुनाते हैं जब दोधित ये हो जाएं कोई कैसे भला बच पाएं जब दोधित ये हो जाएं कोई कैसे भला बच पाएं गम हाँ जी ने उन तीनों की शर्त यली हैं विश करमा जीन ने किया है पुरियों का निर्मा तार काक्ष के लिए उन्होंने स्वन पुरी बनाई और कम लाक्षिन अपने लिए एक रजत पुरी बनवाई वेद्यों माली के लिए कर दिया लोह पुरी का निर्मा उनकी जैसे एक शाथी दिया ब्रम्हानी वर्दान बोले पीनों ही पुरिया जब एक पंती में आए असंभोरत असंभवान से हमारा बध हो जाए ब्रम्हा जी उन्ही मन चाहा वर्दान दिजाती है पावन कथा सुनाते है बैत्यों का संहार करने को जब ये आते है हम कथा सुनाते है जब दोधितिये हो जाए कोई कैसे भला बच पाए अपनी अपनी पुरियां ले कर तीनों बड़े हर शाये उन्हे अस्थापित कर देती है जहां भी तीनों चाये त्रिपुरा सुरीन तीनों को ही बोला जाता है तीनों भायों का तंक बड़ा पढ़ जाता है कभी धरती पर कभी स्वर्ग में पुरियों को ले आते रिश्मोनियों और सत पुरुषों को वो तो बड़ा सता ले तीनों ही भायों का योध फिर सब दैवों से हुआ निशिका सित उन्हें देव लोक से दैत्यों ने है किया भोले राथ की शर्ण में सभी देवता आते हैं पावन कथा सुनाते हैं दैत्यों का संभार करने को जब ये आते हैं हम कथा सुनाते हैं जब दो दित ये हो जाए कोई कैसे भला बच पाए जब दो दित ये हो जाए कोई कैसे भला बच पाए कहने लगे देवता हमको भोले नाथ बचाओ त्रिपुरा सुर का तंक बढ़ता जाए उसी बिटाओ ब्रम्हा जी से पाया उन्होने ऐसा है वरदा रिश्वनियों और सत पुरशों को करते है परिशा देव लोग परविया करके अब अधिकार किया हमसे स्वर्ग लोग को उन तीनों ने जीत लेया भोली ना थी ये बोली लीलो शती मेरी आधि पद कर सकते त्रिपुरा सुर का तब देवो तुम भी आधि शाक्त भी भोली किसा भाल न पाती है आवन कथा सुनाती है देत्यों का संभार करने को जब ये आते हैं हम कथा सुनाती है जब दोधित ये हो जाए कोई कैसे भला मच पाए जब दोधित ये हो जाए कोई कैसे भला मच पाए आधि शक्ती भी भोली कि देव संभाल न पाए लगे सुच नेत्र पुरा सुर कावध कैसे किया जाए भोली नाथ से ही करने लगे सभी देव बिनती आर देदी है भोली नाथ को अपनी भी शक्ती ब्रम्हा का वरदान था पुरिया जब पंती में आए असंभो रथ हो बान असंभो तब ही वध हो पाए सारी शर्ते एक साथ जो पूरी हो जाएगी त्रिपुरा सुर की वेत्यों तब ही संभो हो पाएगी असंभो रत और वान असंभो खोजन चाहती है पावन कथा सुनाते है दैत्यों का संभार करने को जब ये आते हैं हम कथा सुनाते हैं जब दो दित ये हो जाए कोई कैसे भला मच पाए पिथवी को ही रथ फिर तो मिल कर दे वो नी बनाया पही बना कर सुरज और चंदा को लगाया स्रिष्टा बने सार थी जो सिरत को चलाने आए मेरु परबत को देवो ने लिया है धनुष बनाए और वास की नाग बन गई है उस धनुष के डो वायू और अगनी का बन बनना ऐसा कोई ओ जैसे ही उसे रथ पर भोली नाथ सवार हुई लगा डोलने रथ भी अश्वना उसको कीच सके विशा भवन कर विश्नुजी रथ में जुड़ जाती है पावन कथा सुनाती है दैत्यों का संभार करने को जब ये आते है हम कथा सुनाती है जब तो दित ये हो जाए कोई कैसे भला मच पाए जब तो दित ये हो जाए कोई कैसे भला मच पाए असंभारत अरसंभावान तो अब भूली नी बनाया पुरा सुरकाब तो काल निकट ही है आया वायों मंडल में तीनों ही पुरियां घूम रही देख रहे है एक पंती में जब तक आती नहीं तब तक दृपुरा सुरकाब धिना संभाव हो पाएगा होगी पंती में अभी जेत जब नक्षत आएगा भोले नाथ फिर करने लगे है विश्नु जी का धा जोही आए एक पंती में जोड दिया है वाय भस्म एक ही साथ वो तीनों नगर हो जाती है आवन कथा सुनाते हैं बैत्यों का संभार करने को जब ये आते हैं हम कथा सुनाते हैं जब दो दित ये हो जाए कोई कैसे भला बच पाए जब दो दित ये हो जाए कोई कैसे भला बच पाए त्रिबुरा सुर कावध करने को जची है लीला सारी त्रिबुरा सुर कावध करके वह बन गए है त्रिबुरारी किन्तु त्रिबुरा सुर कौन हो ने जो ही भजन किया ग्रावित भोले नाथ का रदैभक तो हो गया रोद्र रूप में जब उनका एक आसु छलक गया जह छलका था आसु वही पर है रोद्राक्ष होआ इसलिए रोद्राक्ष को पावन बड़ा ही माना जाए क्योंकि उत्पन हुआ जो आसु भोले ने छलकाए करुणा रूप इसमे भोले का सभी बताती है पावन कथा सुनाती है दैत्यों का संहार करने को जब ये आते है हम कथा सुनाती है जब दो दित ये हो जाए कोई कैसे भला मच पाए त्रिपुरा सुर का आतंग था बड़ा तीन लोक में छाया बनकर की प्रिपुजारी जिसको भोले ने ही मिता देवों की भी राक्षक भोले माने जाते है महादीव की नाम सीन को दभी भुनाते है अतिशी घ्र हो जाते प्रसन है जो कोई ध्यान लगाए भोले नाथ अपने भाक्त पर सदाख पावर साई भोले नाथ की महिमा गाते सारे वेद पुरान त्रिदे वों में भोले नाथ बड़े माने जाते माहा ब्रम्हार विशनुजी जिनको शीश जुकाते हैं पावन कथा सुनाते हैं दैत्यों का संभार करने को जब ये आते हैं हम कथा सुनाते हैं जब दो दिती हो जाएं कोई कैसे भला बच पाएं जब दो दिती हो जाएं कोई कैसे भला बच पाएं